हाड़ा हुरां दिस एमना इम बैक विदर अमेजिंग वीडियो हमाये चैनल स्नो वील्स पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है होप आपसे भी ठीक होंगे पियाजो गुरूप अपने नए इलेक्रिक स्कूटर पियाजो वन को जल्दी ही लॉंच करने के तयारी में है कमपणी ने अपने इस फुली एलेक्रिक स्कूटर की ओफिशल तोर पर पहली जलग दिखाई है पियाजो वन एलेक्रिक स्कूटर को वैस्पा की तरह यंग जनेशन की पसंद को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है company ने अपने नए electric scooter को social media platform के जरिये पेश किया है तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इस ही पियाजो 1 electric scooter के बारे में अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल हूं मत बूलना and press the bell icon for upcoming updates इस electric scooter को 28 मई को Beijing Motor Show में globally debut के लिए पेश किया गया था लेकिन इस से पहले ही scooter की images सामने आ गई थी पियाजो ने अपने इस नए electric scooter के features और styling की details रिलीज की है पियाजो गुरूप की समय बात में सिर्फ Vespa और Aprila जैसे brands की sale करता है इंडियन मार्किट में पियाजो वन electric scooter के competition TVS IQ, बजाज चेतक EV and author 450X जैसे electric scooter होंगे कमपनी के मताबिक पियाजो electric scooter city में daily commuters के लिए काफी useful साबित होगा इस electric scooter का weight काफी कम होगा जिससे driving age भी काफी ज़ादा मिलेगी इस electric scooter में portable lithium iron battery दी जाएगी जिससे गर या office पर easily charge के अज़ा सकता है रिपोर्ट के मताबिक यह scooter एक बार full charge में 90 km तक का distance cover कर सकता है पियाजो वन electric scooter के में advanced technology के साथ साथ नए शांदार features भी दिये गए है रिपोर्ट के अनुशार पियाजो वन में keyless ignition का feature दिया गया है यानि इसमें remote start system दिया गया है पियाजो के बाकी scooters की ही तरह पियाजो वन scooter की build quality काफी अच्छी है इसके साथ ही scooter में digital color instrument panel, fully LED, lights, keyless ignition system, USB charging, two riding modes दिये गए है वैस्पा scooter से inspired पियाजो वन scooter में front में single sided suspension और rear में double sided swing arm suspension मिलता है ब्रेकिंग के लिए front और rear दोनों tires में disc brace मिलते हैं इस scooter में सबसे unique चीजिस की low seat height है इसकी वज़े से कम height वाले riders के साथ ही सभी के लिए चलाने में बहुत ही आसान होगा इस electric scooter में flat foot rest मिलते हैं जिससे एक comfortable riding poster मिलता है इसके साथ ही scooter में बड़ा lag room मिलता है जिससे बड़े height वाले riders भी आसानी से scooter को चला सकते हैं कपनी जल्दी ही PGO1 electric scooter को international two market में launch करेगी इंडिया में इसकी launch के बारे में फिलाल कोई official announcement नहीं है आज की वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और share जरू करना और हमको comment box में यह जरूर बताना कि आपको electric scooter कैसा लगा और अगर आपने अभी तरह माई चानल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी subscribe को दीजे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल दन राइट सेफ